हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco M6 Android mobile phone में अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते हैं तो कॉल आपके फ़ोन की जो है सेंड नहीं हो पाती, तो इस problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते हैं तो कॉल आपके फ़ोन की सेंड अगर नहीं हो पाती तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए सबसे पहले आपको ये करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन का जो सिम कार्ड होता है, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे पर दोबारा से लगाना है। ध्यान रखिएगा सिम स्लॉट वन में लगाना है, ठीक है ना, और उसे फोन के अंदर डाल देना, इससे भी ये problem सॉल्व हो जाती है। अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको है ना सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ना एक ऑप्शन शो होता है ये वाला reset wifi mobile and Bluetooth का, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे इसे ओके कर देना है। तो आपको यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को आपको रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है ये problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको जो अपने मोबाइल फ़ोन का जो कॉलिंग का ऐप होता है इसे आपको रीसेट करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का एक कॉलिंग का ऐप उंगली से आपको दबा के रखना है। आपका ये पेज ओपन होगा, इस पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे आपको टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको स्टोरेज पर टैप करना है। आपको पहले नीचे तो ये क्लियर डेटा का ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है ना। आपका ये पेज आएगा तो इसमें आपको पहले तो क्लियर कैच पे टैप करना है। आपका क्लियर कैच का पेज आएगा, इसे ओके करना है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको दोबारा से क्लियर डेटा पे टैप करना है, इस बार इसे ओके कर देना है। तो इस बार आपका ये यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको ये कॉलिंग ऐप रीसेट कर देना है, ठीक है। अगला का ये काम करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना पड़ेगा। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर अबाउट फ़ोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। आपको नीचे फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे आपको टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी problem सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको सर्विस सेंटर चले जाना, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके फ़ोन की कॉल सेंड नहीं हो रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।